Good morning, Model Star. Children, how are you? Very fine, very good. आप आज क्लास थर्ड के लिए मैं हिंदी व्याकरण का वीडियो लेके आई हूँ। chapter 2, chapter 1 आपका कंप्लीट हो गया था। chapter 1 में ही मैंने आप लोग को क्या लिखवा दिया था? स्वर, है ना। आप लोग को लिखने के लिए दिया था ना होमवर्क में, है ना। स्वर किसे कहते हैं आप लोग को पता चल गया, ठीक है। आज आप लोग क्या पढ़ोगे? व्यंजन, ठीक है। ये सब क्या है? व्यंजन है, ठीक। आप लोग इसको पढ़िएगा, इसको कॉपी में भी करना है और ये चीज़ कॉपी में करिएगा, ये भी चीज़ कॉपी में करिएगा, है ना। तो व्यंजन किसे कहते हैं? व्यंजन वो होते हैं जो स्वर के बिना नहीं लिखे जाते हैं, जो स्वर के साथ लिखे जाते हैं उनको हम लोग व्यंजन कहते हैं। क ख ग घ ये सब दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है। व्यंजन स्वर के बिना इस प्रकार लिखे जाते हैं, दिख रहा है ना सही बच्चों को? व्यंजन किस प्रकार लिखे जाते हैं? स्वर के बिना। अगर स्वर के बिना व्यंजन लिख रहे हैं तो आप लोग हलंत लगाएंगे, ठीक है। यहाँ देखिए इस चिन्ह को हम लोग क्या बोलते हैं? इस चिन्ह को हम लोग क्या बोलते हैं? हलंत। क्या कहते हैं? हलंत। और अगर आप व्यंजन को स्वर के साथ लिखेंगे तो हलंत नहीं लगाएंगे। देखिए यहाँ हलंत नहीं लगा है तो इसका मतलब कौन सा स्वर है यहाँ पर? आ। कौन सा स्वर है? आ। तो यही इसकी पहचान होती है व्यंजन की, कि व्यंजन स्वर के साथ लिखे जाते हैं और जो स्वर होते हैं वो मात्राओं के रूप में व्यंजन में प्रयोग किए जाते हैं, है ना। फिर आप लोग नेक्स्ट पेज देखिए, आप लोग कॉपी में क्या लिखोगे? व्यंजन लिखोगे, इतना लिखेंगे सभी बच्चे, और ये जो पार्ट है ये लिखेंगे सभी बच्चे कॉपी में, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए, मात्राएं जुड़कर व्यंजन से बने शब्द, है ना। मैंने बताया था स्वर किसके रूप में प्रयोग किए जाते हैं? ये मात्राओं के रूप में। अब जब ये मात्रा कहाँ लगेगी? व्यंजन में, ठीक। जैसे आ वर्ण है, मात्रा इसमें नहीं होती तो कलम बना है। बड़ा आ ये भी एक वर्ण है तो इसमें कौन सी मात्रा होती है? आ की। तो कौन सा शब्द बना? काला, ई छोटी ई दिन, ठीक, बड़ी ई तीन, छोटा उ पुल, ये सब शब्द बने, ठीक है। ये सब क्या है? स्वर हैं। स्वर मात्राओं के रूप में प्रयोग किए जाते हैं और ये कहाँ प्रयोग होते हैं? व्यंजन में, ठीक। जो स्वर होते हैं वो व्यंजन में मात्राओं के रूप में प्रयोग किए जाते हैं और व्यंजन जो है स्वर के बिना नहीं लिखे जाते हैं, यही इनकी एक पहचान है, ठीक है। और आप लोग कॉपी वर्क क्या करोगे? कॉपी वर्क में आप लोग का ये रहेगा, आपने देखा होगा कुछ शब्द बनाते समय दो वर्णों को जोड़कर लिखा जाता है, ठीक है। ये दिख रहा है क क आधा का च, तो मक्का चक्का बना, आधा चा बना, पूरा चा, कच्चा सच्चा, विद्या विद्यालय, गन्ना पन्ना, ठीक है। आधा ना लगाए और पूरा ना, तो दो वर्णों को मिला के जो शब्द बनते हैं आप वो ये लिखे गए हैं, जो आप लोग कॉपी में करिएगा, ठीक।
और ये पार्ट आप लोग बुक में करेंगे, है ना। का ख ग तो सभी को आता होगा, तो आप लोग ये खाली स्थान है, इसको भरिएगा, ठीक है। फिर आप लोग नेक्स्ट देखिए, ये भी आप लोग बुक में ही करना है आप लोग को ये पार्ट, ओके। इन शब्दों के शुरू की आवाज़ लिखो, ठीक। प, क, घ, च, ओ, स, घ, तो ये आप लोग लिखना है, बुक में ही करिएगा। फिर मैंने आपको दो वर्णों शब्द मिलके, दो वर्णों के शब्द बनाकर लिखना है, तो खाना खाना, फिर गाना गाना, जाना पाना, नाना आना, ठीक। ये भी आप लोग को बुक में ही करना है, ठीक है। इससे आप लोग को पता चल जाएगा कि वर्णों की ध्वनियाँ लिखो। ध्वनियाँ और स्वर और व्यंजन जब मिला के जब शब्द बनता है तो वो हम लोग कैसे लिखते हैं और कौन सा शब्द बनता है, उसको हम लोग जब तोड़ेंगे, देखिए यहाँ पे पूरा एक शब्द लिखा है और जब हम लोग उसको प्लस के रूप में जोड़ जोड़ के लिखेंगे तो हम लोग कैसे लिखेंगे, ये आपको यहाँ बताया गया है, ठीक। इसको ध्यान से पढ़िएगा, मैंने लिख दिया है, ये बुक में ही करना है आप लोगों को, ठीक है। इतना आप लोग ये पार्ट बुक में करिएगा। Okay class, thank you.